नवस्कार साथियों ये सत्र मौसम से तो जुड़ा हुआ है अब दिल्ली में भी वर्षा अपना दस्तक देना प्रारम किया है दिगी फिर भी नब भार की गर्मी कम हो रही है और पता नहीं अंदर भी गर्मी कम होगी की नहीं होगी ये कालखंड एक प्रकार से बहुत महत्वपूर्ण है ये आजहादी के अमरित महुचव का कालखंड है पंदरा अगस का विशेश महत्वप है और आने वाले पचीज साल के लिए देश जब सताब्दी मनाएगा तो हमारी पचीज साल की यात्रा कैसी रहे हम कितनी तेज गती से चले कितनी नई उचाईयों को पार करे इसके संकल्प लेने का एक कालखंड है और उन संकल्पों के प्रती समर्पित हो करके देश को दिशा देना सदन देश का नित्तुत्व करे सदन के सभी मान्य सदस्य राष्ट में नई उर्जा भरने के लिए निमित्त बने उस अर्थ में ये सत्र भी बहुत महत्वपूर्ण है ये सत्र इसले भी महत्वपूर्ण है कि इसी समय राष्ट्रपतिपद और उपराष्ट्रपतिपद के चुनाव हो रहे हैं आज मद्दान भी हो रहा है और इसी कालखन में देश को नए राष्ट्रपति नए उपराष्ट्रपति उनका मारदर्शन प्रारंब होगा हम हमेशा सदन को संबाद का एक सक्षम माध्यम मानते हैं तीर तक्षेत्र मानते हैं जहां खुले मन से संबाद हो जरुत प्रड़े का वाद विवाद हो आलोचना भी हो बहुत उत्तम प्रकार का एनालिसिस करके चीजों का बारीकियों से विश्ट्लेशन हो ताकि नीती और निड़ेयों में बहुती सकारात्म योगदान हो सके मैं सभी आदानिय सांसदों से यही आगर करूँगा कि गहन, चिंतन, गहन, चर्चा, उत्तम, चर्चा और सदन को हम जीतना ज्यादा प्रोड़क्टिव बना सके सदन को जीतना ज्यादा फ्रूटफुल बना सके उसलिए सब का सयोग हो और सबके प्रयाश से ही लोक्तंतर चलता है सबके प्रयाश से ही सदन चलता है सबके प्रयाश से ही सदम उत्तम निर्ने करता है और इसलिए सदन की गरिमा बढ़ाने के लिए भी हम सब अपने कर्तवियों का निर्वा करते हुए इस सत्र का राष्ट हित में सरबाती को प्योग करें और हर पल याद रखें कि आज़ादी के लिए जिनों ने अपनी जवानी खपा दी अपना जीवन खपा दिया जिन्द की जेलों में काटी कुछ ने शहादत शुकार की उनके सपनों को ध्यान में रखते हुए और जब पंदर आगश सामने है तब सदन का सरबादिक सकारा प्योगों यही मेरी सबसे प्रार्तना है आप सब का भी बहुत बहुत धन्यवाद